हेलो स्टूडेंट्स तो हमने पिछले वीडियो में अभ्यास सागर का जब भोलाराम ने पंप लगाया, उसमें हमने प्रश्न बारह, तेरह और चौदह हमने कर लिया था। आइए प्रश्न पंद्रह की ओर बढ़े। तो प्रश्न पंद्रह में प्रश्न है, दिए गए शब्द पढ़िए और इनमें जिस उपसर्ग से जुड़कर उचित शब्द बने हैं, उस पर सही का निशान लगाइए। तो यहाँ इस प्रश्न में ये कहा गया है कि ये जैसे ये शब्द दिया है, ये हमारे उपसर्ग हैं। अब इस मूल शब्द के साथ कौन सा उपसर्ग सही है, उस पर हमने निशान लगाना है, सही का निशान लगाना है। तो आप देखेंगे, देखिए ये बनेगा ला इलाज या फिर बे इलाज। तो इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए, उस पर हमने निशान लगाना है। तो इसका सही उत्तर होगा ला इलाज, ठीक है। और इसी तरह से आपने भी निशान लगाना है इस पर, ठीक है। फिर है हमारा निर निर्ज्ञान या अज्ञान होता है, है ना, निर्ज्ञान होगा या अज्ञान होगा, ठीक है। तो इसमें इसका सही उत्तर क्या होगा, अज्ञान, ठीक है। तो ये सही उपसर्ग है, अ जमा ज्ञान अज्ञान, ठीक है। अगला है आजन या अपजन, ठीक है। आजन्म होगा या अपजन्म बनेगा, तो इसमें क्या होगा सही उत्तर, सही उपसर्ग इसमें कौन सा लगेगा, इसमें लगेगा आजन, ठीक है। अगला है प्रतिजय होगा या पराजय होगा, तो इसमें सही उपसर्ग पर हमने निशान लगाना है। तो प्रतिजय गलत है, परा इसमें सही उपसर्ग है तो पराजय, पराजय शब्द ये बन जाता है, ठीक है। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़े, नहीं इसी का है, पंद्रह का ही, ठीक है। अवगुण बनेगा, ठीक है, अव ओहो अवगुण या फिर अतिगुण, है ना, अवगुण या फिर अतिगुण, ठीक है। और यहाँ पर अधपका या विपका, तो कौन सा शब्द सही है, कौन सा उपसर्ग, अवगुण, और यहाँ पर होगा अधपका, ठीक है। तो यह हमारा प्रश्न पंद्रह हो गया, जिसमें आपने इसी तरह से निशान लगाकर इस प्रश्न को पूरा करना है।
अगला है हमारा प्रश्न सोलह, ठीक है? क्योंकि आओ दोहराएँ चीज़ें हैं जो हम पहले पढ़ चुके हैं, वही हम दोहरा रहे हैं, कुछ नया नहीं है, इसलिए मैं यहाँ पर बिल्कुल भी लिख कर आपको नहीं दिखाऊँगी, ना बताऊँगी, आप स्वयं करेंगे, ठीक है? मैं सिर्फ बता रही हूँ कि किस तरह से करना है, क्योंकि ऑलरेडी हम ये चीज़ें कर चुके हैं। निम्नलिखित शब्दों में उपसर्ग और प्रत्यय दोनों हैं, ठीक है? शब्दों में से उपसर्ग, मूल शब्द और प्रत्यय छांटिए। तो देखिए यहाँ है उपसर्ग, मूल शब्द और प्रत्यय। तो जहाँ पर यहाँ पर उपसर्ग भी है, मूल शब्द भी है, प्रत्यय भी है, वो आपने लिखना है, सारे शब्दों में है। जैसे लापरवाही, तो यहाँ पर उपसर्ग क्या हो गया? उपसर्ग कहाँ लगता है? आगे। और प्रत्यय कहाँ लगता है? पीछे। तो यहाँ आ जाएगा ला उपसर्ग, परवाह मूल शब्द और ई प्रत्यय। कौन सी ई? यहाँ बड़ी ई लगी है तो यहाँ पर बड़ी ई लिखेंगे आप, ला, ठीक है। फिर आएगा आपका परवाह और फिर आएगा ई, ठीक है। इसी तरह से यहाँ निर्बलता जो शब्द है, यहाँ पर आएगा उपसर्ग आपका निर उपसर्ग, बल मूल शब्द है और ता यहाँ पर प्रत्यय है, ठीक है। निर उपसर्ग है, बल मूल शब्द है और ता प्रत्यय है, ठीक है। इसी तरह से अगला शब्द है असफलता। तो यहाँ पर अब उपसर्ग क्या आ गया? अ उपसर्ग है यहाँ पर, सफल मूल शब्द है और ता क्या है? प्रत्यय है, ठीक है। अ उपसर्ग है, सफल मूल शब्द है और ता क्या है? प्रत्यय है। ऐसे ही निडरता, ठीक है, नी यहाँ पर उपसर्ग है, डर यहाँ पर मूल शब्द है, निर डर और यहाँ ता आ जाएगा, ठीक है, ता प्रत्यय है। ऐसे अपमानित में अप हमारा क्या आ जाएगा? अप उपसर्ग, मान यहाँ पर मूल शब्द है और इत क्या है? प्रत्यय, ठीक है। अप क्या है? उपसर्ग, मान मूल शब्द है और इत प्रत्यय है, ठीक है। प्रश्न सत्रह देखेंगे, निम्नलिखित शब्दों से भाववाचक संज्ञा बनाइए, है ना। तो भाववाचक संज्ञा बनानी है तो यहाँ पर पहला शब्द यह है सज्जन। सज्जन से भाववाचक संज्ञा क्या बनेगी? सज्जनता, सज्जनता, बस ये लिखना है शब्द और ता लगाना है, सज्जनता। प्यासा का क्या बनेगा? प्यास, प्यासा से बनेगा प्यास। और चालाक से बनेगा चालाकी, भाववाचक संज्ञा, ठीक है। दानव, दानवता, पशु, पशुता, कुमार, कौमार्य। ये मैं लिख के बता देती हूँ, यहाँ आप गलती कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप किस तरह से लिखेंगे कौमार्य, ये जो कुमार का है ना, इसको लिखेंगे आप इस तरह से, कौ मा ठीक है। यहाँ पर, यहाँ यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, कौमार्य, ठीक है। कुमार का भाववाचक संज्ञा हो गया कौमार्य, ठीक है। अगला है आपका कैसी हो शिक्षा, विषय पर सौ से डेढ़ सौ शब्दों में अनुच्छेद लिखिए। तो देखिए आजकल आप शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं, किस तरह से हो शिक्षा, कैसी होनी चाहिए, क्या आप चाहते हैं, है ना। तो ये आपके अपने विचार हैं, कैसी हो शिक्षा, ठीक है। ये किसी लड़की का नाम नहीं है कैसी हो शिक्षा, ये एजुकेशन की बात कर रहे हैं, पढ़ाई लिखाई की बात कर रहे हैं कि शिक्षा कैसी होनी चाहिए। इस विषय पर आप सौ से डेढ़ सौ शब्दों में अनुच्छेद लिखिए, यानी आप आठ से दस दस लाइनें भी लिख लेंगे, उतना भी पर्याप्त है। तो अपने शब्द लिखिए, अपने विचार लिखिए, क्योंकि स्वयं आप जितना लिखेंगे उतनी सृजनात्मकता होगी, रचनात्मकता होगी, है ना, उतनी क्रिएटिव आप बनेंगे, है ना, स्वयं के शब्द भंडार में वृद्धि होगी, क्योंकि हर बार हम ही अनुच्छेद आपको लिखा देते हैं। तो कैसी हो शिक्षा, कैसी पढ़ाई लिखाई होनी चाहिए, कैसी एजुकेशन होनी चाहिए, तो ये सबके अपने अपने विचार हैं, है ना। तो कैसी होनी चाहिए ये आप स्वयं यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। आजकल आप पढ़ रहे हैं कोरोना काल में कैसे शिक्षा हो रही है, या स्कूल में हम शिक्षा ग्रहण करते हैं तो उसमें क्या होना चाहिए, तो ये अपने विचार आप यहाँ पर लिखेंगे। दस लाइनें लिखिए, आठ लिखिए, लेकिन स्वयं लिखिए, अपने शब्दों में लिखिए, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा ये जो अभ्यास सागर का नौवां पाठ, जब भोलाराम ने पंप लगाया, समाप्त होता है। आप फटाफट से अपनी पेंसिल लीजिए और लिखना शुरू कीजिए, क्योंकि अभी उतारना भी है आपने ये काम, तो उसमें भी समय लगेगा, ठीक है। अगले वीडियो में हम अगले अभ्यास के साथ प्रस्तुत होंगे। Till then bye and thank you.